दोस्तों अगर आप भी Instagram चलाते हो तो आपके मन में भी कैई सारे डाउट रहते हैं कि आप अगर Instagram ओपन करके बैटे हो किसी दोस्त के सामने या किसी फेमिली मेंबर के सामने या किसी के भी सामने और अचानक उनको आपका पासवर्ड पता चल जाए तो क्या होगा आपके Instagram को hack कर लिया जाएगा अगर आपका password पता चल गया तो आज मैं इसी पर बात करूँगा कि आप अपने Instagram account के password को कैसे change कर सकते हो और वो भी सिर्फ 2 minutes के अंदर हर एक के घर में Instagram ज्यादतर लोग चलाते हैं और उनको secure करने के लिए उनका password जरूर भी होता है बहुत से लोग उनके password को hack कर लेते हैं तो मैं आपसे ही कहूंगा कि आप अपना password फोड़े समय के बाद जरूर बदल दे रहे हैं ताकि आपका password किसी को पता ना चल पाए और आपका Instagram account hack ना हो सके वो बिल्कुत safe रहे तो चलिए चल दें अपनी mobile की screen पर जहां पर मैं Instagram का icon पर click कर देते हैं जब Instagram का icon पर click कर देंगे तो यह वाला interface आपके सामने आ जाएगा अब आपको password ही से change करना है अब जो आपको सबसे नीचे दिख रहा है right side में profile का option इस पर चले जाना है तो चलिए हम इस पर click कर देते हैं तो जब इस पर click कर देंगे तो यह वाला interface आजाएगा हमारा home page आजाएगा profile का तो इस पर आपको जाना है सबसे उपर जो right side में आपको दिख रही 3 dot इस पर click कर देना है जब इस पर click कर देंगे तो सबसे first में ही आपको एक option देखने को मिल जाएगा setting and privacy इस पर चले जाना ह जब आप इस पर चले जाएंगे तो आपको यहीं से password change करने का option मिलेगा बहुत से लोग यहीं पर सबसे बड़ी गलती कर देते हैं और वो अपना password change नहीं कर पाते सबसे उपर जो दख़रा है account center password security personal detail ads इसी पर click कर देना है यह meta की तरफ से दिया गया है पहले यह नीचे आत ज़्यादा लेकिन अब भी update हो गया है बहुत से लोगों ने अगर update नहीं किया हो अपना app तो update जरूर करने उसके बाद यह वाला option आपको ऊपर देखने को मिलेगा तो इस पर आपको click कर देना है जब इस पर click कर देंगे तो इस टैप से आपका homepage खुलके आ जाएगा अब यहीं से password change करने का option मिलेगा आप यहाँ पर देख रहे होंगे नीचे लिखा हुआ आ रहा है password and security आपको इस पर चले जाना है जब आप इस पर click कर देंगे तो यहाँ पर option लिखा हुआ आ जाएगा change password का सबसे first में तो आपको यहीं पर click कर देना change password पर जब change password पर आप जाए आएंगे तो यह आप से account choose करने को बोलेगा हो सकता है बहुत से लोगों ने कई सारे Instagram account बना रखते होंगे तो सभी यहाँ पर आजाएंगे आप यह जरूर द्यान रखें कि आप जो account select कर रहे हो उसी का password change कर रहे हो ऐसा ना हो गलती से किसी दूसरे account को select कर लो और उसका password change ह जाए तो अभी मेरा फिलाल एक ही account है तो इसलिए यह एक ही सो कर रहा है चलिए मैं इस पर click कर देता हूं जब इस पर click कर देंगे तो यहाँ पर option आ गया है change password का दोस्तों आप यहाँ पर देख रहे हो कि सबसे पहले आप से current password पूछा जा रहा है अगर आपको current password मालम है तो यहाँ पर current password डाल दीजिए तो दोस्तों सबसे पहले आपको यहाँ पर current password डाल देना है मैंने अपना current password यहाँ पर डाल दिया है अब इसके बाद में मैंने new password भी type कर दिया है और re-type में मैंने दुबारा से new password type कर दिया है तो आपको भी same यही process करना है उसके बाद में आपक के अंदर चेंज कर सकते हैं वीडियो कर हमारी अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर कर देना और चैनल पर पहली बार आ रहे हो तो सब्सक्राइब भी कर लेना बेल आइकन का बटन दबाना मत बूलना क्योंकि जब हम कोई वीडियो डालेंगे सबसे पहले नोटिक्रिशन आप के बच जाएगा और आप हमारी वीडियो को देख पाएंगे नमस्कार दोस्तों जैहिन बंदे मातरम